जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज से बिहार पुलिस और बिहार दरोगा की नई भर्ती के लिए डेली सुबह सात बजे वन लाइनर Static GK के क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप लोगों को इस बार एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो आप लोग अभी से तैयारी में लग जाइए और डेली इस क्लास को अटेंड कीजिए। इस क्लास से आप लोगों को बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सेशन स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दें, डेली रात आठ बजे बिहार दरोगा का और रात साढ़े आठ बजे बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम का प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। अगर आप लोग करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आप लोगों से एक भी सेशन मिस ना हो। तो देखिए, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, ईरानियों द्वारा हमारे देश को दिया गया नाम क्या है? तो देखिए, ईरानियों ने हमारे देश का नाम हिंद रखा था। दूसरा प्रश्न है, यूनानियों द्वारा रखा गया भारत का नाम क्या है? तो देखिए, इसका सही जवाब है इंडिया। यूनानियों ने हमारे भारत का नाम इंडिया रखा था। तीसरा प्रश्न है, भारत को हिंदुस्तान नाम कब मिला? तो देखिए, भारत को हिंदुस्तान नाम जो है ये मध्यकाल में दिया गया था। चौथा प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का नाम क्या है? तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का नाम इंडिया रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में हमारे देश का उल्लेख है? तो देखिए, भारतीय संविधान में हमारे देश का उल्लेख है इंडिया that is Bharat. छठा प्रश्न है, पुराने टीलों के क्रमिक स्तरों की खुदाई से प्राप्त जानकारियों का विश्लेषण होता है, तो ये होता है पुरातत्व विज्ञान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इतिहास अध्ययन के सबसे प्रमाणिक स्रोत है? तो देखिए, इतिहास अध्ययन के सबसे प्रमाणिक स्रोत शिलालेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाश्म काल का निर्धारण होता है? तो देखिए, जीवाश्मों का जो काल निर्धारण होता है ये रेडियो कार्बन सी फोर्टीन विधि से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य, पृथ्वी आदि का काल निर्धारण होता है, तो देखिए ये होता है यूरेनियम डेटिंग विधि से। शिलालेख संबंधी ज्ञान का अध्ययन कहलाता है, तो देखिए ये कहलाता है एपिग्राफी। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पेलियोग्राफी में अभिलेखों का अध्ययन किया जाता है। भारत में प्राप्त आरंभिक अभिलेख कौन से हैं? तो सिंधु सभ्यता के जो अभिलेख है ये भारत में प्राप्त आरंभिक अभिलेख है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता की लिपि जो है ये क्या है? तो अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। भारत में अभी तक पढ़े गए प्राचीनतम शिलालेख कौन से हैं? तो ये अशोक के शिलालेख है। भारत में अभी तक प्राचीनतम शिलालेख। अशोक के अभिलेख की प्रमुख लिपि कौन सी है? तो देखिए अशोक के अभिलेख की प्रमुख लिपि जो है ये ब्राह्मी लिपि है। अशोक के शिलालेख की लिपि चार भाषाओं में पाया जाता है। कौन कौन सी भाषा है तो इसको याद कर लीजिए। ब्राह्मी लिपि है, खरोष्ठी लिपि है, ग्रीक लिपि है और अमाइका लिपि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के शिलालेख सर्वप्रथम कोलकाता के टकसाल अधिकारी जेम्स प्रिंसेप ने द्विलिपि के आधार पर क्या किया? तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में पढ़ने में सफलता पाया। सबसे पुराने अभिलेख प्राप्त होते हैं तो सिंधु सभ्यता के मोहरों पर सबसे पुराने अभिलेख प्राप्त होते हैं। लेख युक्त सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए थे? तो ये हिंद यूनानियों ने जारी किए थे। पहली बार सोने के सिक्के किसने जारी किए थे? तो देखिए पहली बार सोने के जो सिक्के हैं ये हिंद यूनानियों ने जारी किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुप्तकालीन सोने के सिक्के को कहा जाता था? तो इसे दिनार कहा जाता था। ये प्रश्न आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखें। बोरोबुदुर स्तूप स्थित है, तो ये जो है जावा में स्थित है। अंकोर वाट मंदिर कहाँ स्थित है? तो अंकोर वाट का जो मंदिर है ये कंबोडिया में स्थित है और ये विष्णु मंदिर है। ब्राह्मण ग्रंथ जिसमें राज अभिषेक के नियम उल्लिखित है वह कौन सा है? तो ये ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ है। पुराण के रचयिता कौन है? तो लोमहर्ष एवं उग्रश्रवा जो है ये पुराण के रचयिता है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो देखिए पुराणों की संख्या 18 है और ये प्रश्न कई बार बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, इसको ध्यान रखना है। सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण माना जाता है, तो मत्स्य पुराण को सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण माना जाता है। मौर्य राजवंश की राजधानी मिलती है, तो मौर्य राजवंश की राजधानी जो है ये विष्णु पुराण से इसकी जानकारी मिलती है। वायु पुराण से जानकारी प्राप्त होती है, तो वायु पुराण से गुप्त राजवंश की जानकारी प्राप्त होती है। सातवाहनों के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है, तो देखिए सातवाहनों के संबंध में जो जानकारी है ये मत्स्य पुराण से प्राप्त होती है। स्मृति ग्रंथ जिसको सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक माना जाता है ये मनुस्मृति है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है।
चार आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किस उपनिषद से मिलता है? तो ये जबलोपनिषद से मिलता है। बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक में सम्मिलित है, तो इसमें विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक शामिल है, इसको ध्यान रखना है। बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी किसमें वर्णित है? तो बुद्ध के पूर्व जन्म की जो कहानी है ये जातक में वर्णित है। फ्रेंड्स, आज के वन लाइनर Static GK में हम लोगों ने 35 प्रश्नों को किया। इसी तरह से डेली 35 से 40 प्रश्नों को हम लोग कवर करेंगे। अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या ये क्लास डेली होना चाहिए या नहीं। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।